हरे कृष्णा। तो एक समस्या आती है, आ, अगर कोई बात आ, किसी शास्त्र में आ, कुछ लिखी है और अन्य शास्त्र में कुछ और बात लिखी है तो समस्या आती है। तो एक समस्या है राम के नाम और कृष्ण के नाम के संबंध में। तो सामान्यतः यही कहा जाता है कि राम के तीन नाम के बराबर कृष्ण का एक नाम है, परंतु पराशर संहिता में ये लिखा है, कृष्णेति वासुदेवेति संति नामानि अनेक सहा तेभ्यो रामेति यन्नाम प्राहुर्वेदा परम मुने। इसका अर्थ है कि कृष्ण और वासुदेव जैसे अनेक नाम हैं, परंतु उनमें से जो राम का नाम है वो सर्वश्रेष्ठ है। तो भगवान के अन्य नामों की तुलना में राम का नाम सर्वश्रेष्ठ कहा जाए तब तो ठीक है, लेकिन कृष्ण का भी नाम इसमें आ गया कि कृष्ण हाँ और वासुदेव जैसे हाँ, इन सब नामों की तुलना में राम का नाम श्रेष्ठ है, है ना। तो अब इसको कैसे समझें? हाँ, क्योंकि अन्यत्र कहा गया है कि राम के तीन नामों के बराबर कृष्ण का एक नाम है। तो वैसे इस प्रकार से नहीं, सीधे ये नहीं बताया गया कि राम के तीन नामों के बराबर कृष्ण का एक नाम है, हाँ, परंतु किस प्रकार से कहा गया है कि ब्रह्मांड पुराण में श्री कृष्ण अष्टोत्तर शत नाम महात्म्य में ये बात लिखी है, सहस्त्र नाम नाम पुण्यानाम त्रिरावृत्त्या तो यत् फलम एकावृत्त्या तो कृष्णस्य नामेकम तत्प्रयच्छति। इसका अर्थ है कि हजार नामों को जो है जब तीन बार बोला जाए तो जो फल प्राप्त होता है तो वही फल कृष्ण के एक नाम से प्राप्त हो जाता है। हम्म? हजार नामों को तीन बार जब बोला जाए तो जो फल मिलेगा कृष्ण के एक नाम से प्राप्त होता है, है? और हाँ, राम रक्षा स्तोत्र में शिवजी पार्वती जी से कहते हैं सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने, कि हजार नाम अगर बोले जाएं तो वो राम के एक नाम के बराबर होता है। तो इन दोनों बातों को अगर हम मिलाएं तो क्या समझें कि हजार नाम के बराबर राम का एक नाम है, है ना। तो तीन हजार नाम अगर बोलें या हजार नामों को तीन बार बोलें तो राम के तीन नाम के बराबर है।
और यही जो है हज़ार नाम तीन बार बोलें तो कृष्ण के के एक नाम के बराबर है। तो इससे क्या निष्कर्ष निकलता है कि राम के तीन नाम के बराबर कृष्ण का एक नाम है है ना। तो ये निष्कर्ष निकलता है। अब इस बात को कैसे समझें कि पराबर पराशर संहिता में ये बात कही गई है कि कृष्ण वासुदेव जैसे जितने भी नाम हैं उनमें राम का नाम सर्वश्रेष्ठ है। तो इसके हम जो है उत्तर में तीन आ, आ, विचार करेंगे। तो पहला उत्तर आ, तो ये है कि राम नाम की एक व्याख्या इस प्रकार की भी है कि राकारा श्रीमती राधा मकारो मधुसूदन द्वयोर्विग्रह संयोगात राम नाम भवेत किल। कि राम के नाम की एक व्याख्या इस प्रकार की है कि रा का अर्थ है राधा और माँ का अर्थ है मधुसूदन। इस प्रकार राम नाम से अर्थ क्या निकलता है? राधा मधुसूदन। तो अगर कोई व्यक्ति इस भावना के साथ राम का नाम लेता है कि राधा और मधुसूदन हाँ हाँ का जो है नाम है ये, तो फिर हम कह सकते हैं कि कृष्ण के नाम से राम नाम श्रेष्ठ है, क्योंकि राम के नाम में राधा और मधुसूदन यानी कृष्ण, राधा और कृष्ण दोनों का नाम आता है। तो उत्तर एक तो ये बनता है। लेकिन ये भावना की बात है कि अगर कोई व्यक्ति इस भावना से अगर राम का नाम उच्चारण करे कि वो राधा और मधुसूदन, हाँ, यानी राधा और कृष्ण का नाम ले रहा है, तो फिर जो है राम नाम का जो है कृष्ण के नाम से ज़्यादा महात्म्य है। अब दूसरा उत्तर हुई, दूसरे उत्तर पर हम विचार करेंगे। ये कहा गया है कि राम का नाम तारक मंत्र है, यानी हमें पापों से छुड़ाता है, और कृष्ण का नाम तारक और पारक दोनों है। कृष्ण का नाम हमें पापों से भी छुड़ाता है और प्रेम भी प्रदान करता है, है ना। तो अगर किसी की श्रद्धा हाँ, भगवान में नहीं है, उसको भगवान के प्रेम हाँ, से कोई ज़रूरत नहीं है, भगवान के प्रेम की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। तो फिर वो केवल पापों से ही मुक्त होना चाहता है। तो ऐसे बहुत से नास्तिक होते हैं, वो पापों से मुक्त होना चाहते हैं, उन्हें भगवान को वो नहीं मानते, भगवान को नहीं मानना चाहते। तो ऐसी अवस्था में उसके लिए राम का नाम ही सुविधाजनक है। राम का नाम जिह्वा से आसानी के साथ निकलता है। जैसे रत्नाकर नाम का डाकू था, तो उसके भगवान में श्रद्धा नहीं थी, ईश्वर को नहीं मानता था, लेकिन पापों से मुक्त होना चाहता था, क्योंकि नारद जी ने कहा कि तुम जो पाप करते हो इससे हाँ तुम्हारी बड़ी दुर्गति होगी। तो केवल पापों से मुक्त होना चाहता था, है ना।
तो उसकी श्रद्धा भगवान में नहीं थी, है ना? तो श्री नारद जी ने उसको क्या कहा? मरा मरा जपने के लिए, है ना। तो मरा मरा जपने से राम का नाम निकलता है। तो कोई व्यक्ति राम के नाम से अगर नफरत करता है तो भी हाँ, ये मरा शब्द का उच्चारण करने से राम का नाम निकलता है, है ना। परंतु कृष्ण के नाम में ऐसी बात नहीं है कि कुछ और शब्द जपने से कृष्ण का नाम निकले। तो जो लोग अनीश्वरवादी हैं, वे यदि राम नाम नहीं बोलना चाहते हैं तो वे मरा मरा जप सकते हैं, परंतु कृष्ण के नाम में ऐसा नहीं है। तो इस दृष्टि से कहा जा सकता है कि राम का नाम कृष्ण के नाम से श्रेष्ठ है, क्योंकि ये बोलना आसान है। अब तीसरा उत्तर, तीसरा उत्तर ये है कि जैसे ये बात कभी-कभी कही जाती है कि गुरु की महिमा श्री कृष्ण से अधिक है, क्योंकि गुरु प्रसन्न होते हैं तो कृष्ण प्रसन्न होते हैं, हैं? अगर गुरु रुष्ट हो जाएं तो कृष्ण हाँ, शरण नहीं देंगे, कृष्ण रुष्ट हो जाएं तो गुरु शरण देंगे। तो इस प्रकार से कभी-कभी कहा जाता है कि गुरु की महिमा, महिमा कृष्ण की महिमा से अधिक है, हैं? हम्म? परंतु अगर तत्व की दृष्टि से देखा जाए तो कृष्ण की ही महिमा से गुरु की महिमा है, गुरु स्वतंत्र नहीं है श्री कृष्ण से। तो तत्व की दृष्टि से तो कृष्ण की ही महिमा हाँ, सर्वोच्च है और गुरु जो है उनके अधीन। हाँ, तो गुरु की कृपा होती है जब कृष्ण की कृपा हो। परंतु हाँ, ये बात जो है कभी-कभी कही जाती है कि गुरु की महिमा कृष्ण से ज़्यादा है। उसी प्रकार से राम नाम को कृष्ण के नाम से अधिक कहा जा सकता है, लेकिन ये बात कभी-कभी कही जा सकती है, क्योंकि राम नाम से जब व्यक्ति शुद्ध हो जाता है तो कृष्ण के नाम की महिमा समझ सकता है। इस प्रकार ये बात कभी-कभी कही जा सकती है कि राम का नाम कृष्ण के नाम से बढ़कर है, परंतु हमेशा नहीं। हमेशा हाँ, के लिए तो यही हाँ, तत्व ज्ञान है कि कृष्ण का नाम राम नाम से तीन गुना अधिक है। धन्यवाद। हरे कृष्णा।